नौकरी पेशा लोगों के लिए बड़ी खुशखबरी, EPFO देगा पचास हजार का बोनस, बस पूरी करनी होगी ये शर्त। नौकरी पेशा लोगों के लिए गुड न्यूज़। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन एम्प्लॉइज प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन ने नौकरी पेशा कर्मचारियों के लिए बड़ी खुशखबरी का ऐलान किया है। आपको बता दें कि EPFO देश भर में कर्मचारियों के वित्तीय भविष्य की सुरक्षा में अहम भूमिका निभाता है। यह अपने ग्राहकों को एक व्यवस्थित Retirement Savings स्कीम मुहैया कराता है, जिसके जरिए नौकरी के बाद उनकी वित्तीय स्थिरता सुनिश्चित की जा सकती है। नौकरी पेशा लोगों के लिए गुड न्यूज़। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन एम्प्लॉइज प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन के कुछ नियम ऐसे भी हैं जिनका अगर कर्मचारी पालन करते हैं तो उन्हें EPFO से सीधे पचास हजार रुपये का बोनस मिलता है। नियमों की जानकारी न होने की वजह से ग्राहक अपने खाते से जुड़े लाभों का लाभ नहीं उठा पाते हैं। ऐसे में पचास हजार रुपये के बोनस का लाभ उठाने के लिए EPFO subscribers को कौन सी शर्तें पूरी करनी होंगी, इसका लाभ उठाने के लिए आपको क्या करना होगा, कैसे पाएं EPFO बोनस का लाभ। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन एम्प्लॉइज प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन के विभिन्न नियमों में से एक नियम लॉयल्टी कम लाइफ बेनिफिट्स है। इसमें कर्मचारी को पचास हजार रुपये तक का सीधा लाभ मिलता है, लेकिन EPFO द्वारा यह लाभ तभी दिया जाता है जब कर्मचारी लगातार 20 वर्षों तक अपने ईपीएफ खाते में नियमित योगदान करता है। ऐसे में सभी पीएफ खाता धारकों को सलाह दी जाती है कि वे नौकरी बदलने के बाद भी उसी ईपीएफ खाते ईपीएफ अकाउंट्स में योगदान जारी रखें। ऐसा करने से उन्हें लॉयल्टी कम लाइफ बेनिफिट का लाभ मिलता है। नौकरी पेशा लोगों के लिए गुड न्यूज़, किसको मिलेगा लाभ? आपको बता दें कि कर्मचारी भविष्य निधि संगठन एम्प्लॉइज प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन के लॉयल्टी कम लाइफ बेनिफिट के तहत जिन ग्राहकों की बेसिक सैलरी पाँच हजार रुपये तक है, उन्हें तीस हजार रुपये का लाभ मिलता है, जबकि पाँच हजार एक रुपये से दस हजार रुपये तक की बेसिक सैलरी वाले ग्राहकों को चालीस हजार रुपये का लाभ दिया जाता है। अगर ग्राहक की बेसिक सैलरी दस हजार रुपये से ज्यादा है तो उन्हें पचास हजार रुपये का लाभ दिया जाएगा।
ध्यान रखने योग्य महत्वपूर्ण बातें। EPFO EPFO ग्राहकों को लॉयल्टी कम लाइफ बेनिफिट का लाभ लेने के लिए ध्यान रखने योग्य महत्वपूर्ण बात यह है कि अगर वे भविष्य में अपनी नौकरी बदलते हैं तो उन्हें उसी खाते को जारी रखना चाहिए, इसे बंद न करें। और यदि आप अपनी नौकरी बदलते हैं तो आपको अपने पुराने और नए नियोक्ता दोनों को इसके बारे में सूचित करना होगा। आमतौर पर सभी खाताधारकों को सलाह दी जाती है कि वे काम करते समय कर्मचारी भविष्य निधि संगठन एम्प्लॉइज प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन न निकालें, क्योंकि इससे उन्हें टैक्स, पेंशन लाभ, लॉयल्टी कम लाइफ बेनिफिट और रिटायरमेंट फंड में नुकसान हो सकता है। केंद्र सरकार के कर्मचारियों की पुरानी पेंशन योजना की बहाली का कोई प्रस्ताव विचाराधीन नहीं। सरकार ने आज कहा कि केंद्र सरकार के कर्मचारियों की पुरानी पेंशन योजना की बहाली का कोई प्रस्ताव विचाराधीन नहीं है। बजट सत्र के पहले दिन आज लोकसभा में कांग्रेस की प्रणीति सुशील कुमार शिंदे द्वारा पूछे गए एक प्रश्न के उत्तर में वित्त राज्य मंत्री पंकज चौधरी ने बताया कि प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन पीएमएसवाईएम पेंशन योजना 60 वर्ष के बाद तीन हजार रुपये की मासिक पेंशन के साथ वृद्धावस्था सुरक्षा प्रदान करने के लिए 2019 में शुरू की गई थी। उन्होंने कहा कि 18 से 40 वर्ष की आयु वर्ग के वे श्रमिक जिनकी मासिक आय 15,000 या उससे कम है और जो कर्मचारी भविष्य निधि, कर्मचारी राज्य बीमा निगम और राष्ट्रीय पेंशन योजना के सदस्य नहीं हैं, वे इस योजना में शामिल हो सकते हैं। इस योजना के तहत लाभार्थी 50% मासिक योगदान देता है और इतना ही योगदान केंद्र सरकार की ओर से किया जाता है। क्या होती है फैमिली पेंशन? कौन होता है इसे पाने का हकदार? फैमिली पेंशन एलिजिबिलिटी, परिवार के किन सदस्यों को मिलती है फैमिली पेंशन? क्या होता है इसके लिए क्राइटेरिया? चलिए आपको बताते हैं फैमिली पेंशन को लेकर जुड़ी बातें। Family pension eligibility, financial stability किसी भी फैमिली के लिए बेहद ज़रूरी होती है। भविष्य में लोगों को पैसों के चलते कोई दिक्कत ना झेलनी पड़े, इसीलिए लोग पहले से ही पेंशन की व्यवस्था करके चलते हैं और अन्य जगहों पर निवेश करते रहते हैं। पेंशन की बात की जाए तो इसके लिए भारत सरकार द्वारा भी बहुत सारी स्कीमें चलाई जाती हैं, तो वहीं अन्य स्कीम भी होती है जहां लोग इन्वेस्टमेंट करके अपना भविष्य सुरक्षित करते हैं। इनमें एक फैमिली पेंशन भी होती है। क्या होती है फैमिली पेंशन? परिवार के किन सदस्यों को मिलती है फैमिली पेंशन? क्या होता है इसके लिए क्राइटेरिया?
चलिए आपको बताते हैं फैमिली पेंशन को लेकर जुड़ी बातें। क्या होती है फैमिली पेंशन? किसी भी संगठित क्षेत्र में काम करने वाले कर्मचारियों को 60 साल बाद पेंशन दिए जाने का प्रावधान होता है। कर्मचारियों की सैलरी से डीए का 12 परसेंट हर महीने उनके पेंशन फंड में जमा होता है और इतना ही कंट्रीब्यूशन एम्प्लॉयर द्वारा भी किया जाता है। रिटायरमेंट के बाद एक तय राशि के तौर पर पेंशन दी जाती है, लेकिन इस बीच अगर कर्मचारी की किसी कारण मौत हो जाती है तो फिर परिवार के सदस्य को पेंशन दी जाती है और इसे ही फैमिली पेंशन कहा जाता है। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन यानी EPFO के नियमों के अनुसार अगर कोई कर्मचारी किसी कंपनी में 10 साल तक नौकरी करता है तो वह पेंशन पाने का हकदार होता है और इस दौरान अगर उसकी मृत्यु हो जाती है तो उसके परिवार को फैमिली पेंशन दी जाती है। किसे मिलती है फैमिली पेंशन? फैमिली पेंशन देने के लिए EPFO द्वारा जो क्राइटेरिया तय किया गया है उसके हिसाब से किसी कर्मचारी की मृत्यु के बाद उसकी पत्नी या पति को फैमिली पेंशन दिए जाने का प्रावधान है। हालांकि इसमें दो बच्चों को भी लाभ दिया जाता है। अगर बच्चों की उम्र 25 साल से कम है तो ऐसे में दोनों बच्चों को 25 से 25 फीसदी हिस्सा पेंशन में से दिया जाता है, तो वहीं पत्नी को 50 फीसदी हिस्सा दिया जाता है। वहीं अगर कर्मचारी की मौत के बाद उसका पार्टनर अगर दूसरी शादी कर लेता है तो फिर बच्चों को दी जाने वाली पेंशन 75 फीसदी हो जाती है, जो उन्हें 25 साल की उम्र तक दी जाती है। अगर किसी कर्मचारी के बच्चे शारीरिक रूप से अक्षम हैं तो उन्हें जिंदगी भर 75 फीसदी पेंशन दी जाती है। वहीं अगर कोई कर्मचारी जिसकी शादी नहीं होती और मृत्यु हो जाती है तो फिर ऐसे मौके पर उसके माता-पिता को उम्र भर उसकी पूरी पेंशन दी जाती है।